आप देख रहे हैं Jai Bharat TV.
इस दुनिया में सबसे बड़ा खतरा क्या है इंसानों को, इस पृथ्वी में रहने वाले लोगों को? जाहिर सी बात है पर्यावरण, जलवायु परिवर्तन। पर्यावरण संरक्षण के लिए यह कहा जाता है कि वृक्ष लगाइए और जितना जल्दी हो सके वातावरण को शुद्ध कीजिए, तभी इस दुनिया में इंसान जिंदा रह पाएगा। और उसके लिए अलग-अलग देशों ने अपने देश में जो विकास की योजनाएं बनाई, उनमें वृक्षों को एक महत्वपूर्ण स्थान दिया गया। ये कहा गया कि जब कभी भी कोई विकास योजना बनेगी, जाहिर सी बात है वृक्षों का कटान होगा, और जब वृक्ष काटे जाएंगे तो उनकी भरपाई कैसे होगी, उनकी जगह पर कोई और वृक्ष लगाया जाएगा। एक तरीका ये खोजा गया। अदालतों को समझाने के लिए ये भी कहा गया कि अगर हम एक वृक्ष को, कोई हाईवे बन रहा हो, रेलवे ट्रैक बन रहा हो, कोई और निर्माण के कार्य हो रहे हैं, तो जो वृक्षों का कटान होगा उन वृक्षों को काटने के बजाय उनका ट्रांसप्लांट किया जाएगा। ये अदालतों को समझाया गया, यानी कि एक कदम आगे कि साहब हम पेड़ नहीं काट रहे, हम वृक्षों को यहां से उनकी थोड़ी बहुत लॉपिंग होगी और उसके बाद उनका ट्रांसप्लांट कर देंगे, यानी कि किसी और दूसरे स्थान पर वृक्षों को रोप दिया जाएगा और वहां जाकर वृक्ष दोबारा लहला उठेगा। क्या ऐसा होता है? इन तस्वीरों को देखकर नहीं लगता कि ऐसा होता है, क्योंकि Dehरादून में अभी कुछ दिनों पहले Sahastradhara Road में जब वृक्षों का कटान हुआ बड़े पैमाने पर, तो सरकार ने यही तर्क कोर्ट के सामने रखा कि यहां के जो बड़े-बड़े वृक्ष हम काट रहे हैं, दरअसल उन्हें काट नहीं रहे हैं, उनका ट्रांसप्लांट करा रहे हैं। उन्हें यहां से उखाड़ेंगे, Dehradun के अलग-अलग हिस्सों में ले जाएंगे, वहां जाकर ट्रांसप्लांट कर देंगे। यानी कि जो वृक्ष आज से पहले छायादार वृक्ष Sahastradhara Road में लोगों को छांव दिया करता था, उस वृक्ष को वहां से उखाड़कर यहां लाया गया। इस वक्त जहां मैं खड़ा हूं ये उन्हीं वृक्षों का एक जंगल है। जंगल क्या है, ये उन वृक्षों का कब्रिस्तान है, क्योंकि यहां पर बड़े-बड़े वृक्ष लाए गए, उनकी टहनियां काटी गई हैं और उन्हें यहां लाकर रोप दिया गया, यानी कि जड़ समेत उखाड़ा गया और यहां लाकर रोप दिया गया। जगह कौन सी? रायपुर का इलाका, आउटर इलाका। केवल रायपुर का इलाका नहीं, Dehradun के आसपास के तमाम आउटर इलाके में इस तरह की जगहों को चिन्हित किया गया और वहां पर ये वृक्ष लगा दिए गए। लेकिन लगा तो दिए गए, उसके बाद हुआ क्या? हुआ ये कि ये वृक्ष हर दिन समय की सुई के साथ धीरे-धीरे मर रहे, क्योंकि जिस जगह पर इन्हें रोका गया है, जहां पर इन वृक्षों को ट्रांसप्लांट किया गया, वो जगह देखिए जरा, ये है वो जगह, नदी का किनारा, बड़े-बड़े बोल्डर, रेता, बजरी, और ये वृक्ष जहां कभी खड़े थे वहां इनके लिए जड़ों से पोषण मिलता था। इसीलिए इतने बड़े विशालकाय पेड़, न जाने कितने साल लगे होंगे इन वृक्षों को वहां बनने में, और उन्हें एक झटके से वहां से हटाया गया। विकास के नाम पर हटाया गया, अच्छी बात है, लेकिन हटाने के बाद क्या हुआ? यहां Dehradun के इन तमाम इलाकों में हुआ ये कि इन वृक्षों का कब्रगाह बन गया। अब दावा ये किया जा रहा है वन विभाग की तरफ से कि साहब ये वृक्ष लगाए गए हैं, जल्दी से हरे हो जाएंगे, समय लगेगा, छोटे-छोटे पत्तियां आ रही हैं, कब आएंगी ये कहना बहुत मुश्किल है, क्योंकि हालात, यहाँ का मंजर बेहद चिंताजनक है। बड़े-बड़े पत्थर हैं, रेता है, बजरी है नीचे, उनमें जो वृक्ष लगा दिए गए हैं, ये भी क्या सोचा गया उस वक्त कि क्या इस क्लाइमेट में क्या ये हैबिटाट है इन वृक्षों का, क्या यहां पर जो जलवायु होगी, जो जमीन की जलवायु, जो भीतर जो, अ, जमीन के भीतर क्या इनको वो पोषक तत्व मिल पाएंगे, क्या इतने विशालकाय वृक्ष यहां पर अपनी जड़ें जमा पाएंगे? क्योंकि नीचे तो मिट्टी है, रेता है, बजरी है, मिट्टी तो है ही नहीं, रेता बजरी और पत्थर है। तो ये बड़ा सवाल है। ये तस्वीरें बेहद चिंताजनक है। Dehरादून के तमाम आउटर इलाके में इन दिनों इस तरह के कब्रगाह हैं, लोग देख रहे हैं इन्हें, इनके वीडियो बना रहे हैं, सोशल मीडिया पर डाल रहे हैं कि साहब ये क्या है। तो ये वृक्षों का एक बाग है जहां ये पेड़, बड़े-बड़े पेड़ हर दिन के गुजरने के साथ दम तोड़ते जा रहे हैं। अब देखना यह भी है कि जो दावा किया गया है कि साहब इंतजार कीजिए, ये वृक्ष लहला उठेंगे, कब लहला उठेंगे, उससे पहले क्या ये सूख कर यहीं सड़ गल तो नहीं जाएंगे। कैमरामैन मयूर उपाध्याय के साथ हेम भट्ट, जय भारत टीवी।